दल बदलूओं की भागम भाग के बीच असदुद्दीन ओवैसी ने आज उत्रप्रदेश में नौ कैंडिडेट्स की पहली लिस्ट जारी कर दी है AIMIM की पहली लिस्ट में सभी नौ मुसलिम उमीदवार है ओवैसी ने गाजियाबाद की लोनी सीट से डॉक्टर महताब को टिकेट दिया है तो वहीं दोलाना से हाजी आरिफ को मैदान में उतारा है सरधना से जिशान आलम को टिकेट दिया गया है इसके अलावा किठोर से बात करें तो किठोर से तसलीम को टिकेट मिला है वही बेहट से अमजद अली को AIMIM द्वारा टिकेट दिया गया है और बरेली से शाहीन रजाखान को असदुद्दीन ओवैसी ने टिकेट दिया है ओवैसी ने उत्तरप्रदेश में 100 सीटों पर चनाव लड़ने का ऐलान किया है और ये पहली लिस्ट सामने आई है जिसमें 9 कैंडिडेट्स का ऐलान किया गया है तो आपको बताते हैं कि ओवैसी के उमीदवार कौन कौन है और किन किन सीटों से वो चनाव लड़ रही है ये देखिया आपकी स्क्रीन पर पूरी लिस्ट है डॉक्टर महताब को लोनी से टिकेट दिया गया है उसके अलावा फुरकान चौधरी को गड़ मुक्तेश्वर से चनावी मैदान में उतारा गया है हाजी आरिफ की बात की जाए तो धौलाना से उन्हें टिकेट मिला है रफद खान को सिवाल खास से सदुद्दीन ओवेदी की ओवेसी की पार्टी ने टिकेट दिया है साथ ही मरगूब हसन को सहारनपुर देहाच से पार्टी ने चनावी मैदान में उतारा है तो ये वो नौ कैंडिडेट जिनको AIMIM ने उत्तरप्रदेश की जो पहली सूची है चनावों के मद्देनजर जारी कर टिकेट दिया है